हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने Vivo Y01 Android MWILEPHONE में आप जो फिंगर्प्रिंट लॉग कैसे सैट कर सकते हैं अपने MWILEPHONE पे ठीक है और यह फिंगर्प्रिंट लॉग सैट होने के बाद यह फिंगर्प्रिंट के लॉग की सैटिंग कैसे काम करेगी आज के इस वीडियो में हम आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप यह वीडियो को हमें स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने MWILEPHONE में सैटिंग पेज ओपन करना है ठीक है सैटिंग पेज को ओपन कर लीज फिंगरप्रिंट लॉक सेट करना है ठीक है आपको किसी भी हाथ की किसी भी एक उंगली को यूज करना है ठीक है किसी भी एक उंगली को नीचे फिंगरप्रिंट सेंसर दे रहा है इस पर आपको उठा उठा के ऐसे टच करना है ठीक है तो आपका इस तरीके से फिंगरप्र scanning complete हो गया है ठीक है और यहाँ पर नीचे done का option select करना है यहाँ पर आपका fingerprint का page आएगा और सबसे नीचे आपको fingerprint 1 लिखावा दिखाई देगा इस तरीके से आपका fingerprint lock set हो जाता है अब इस setting कैसे काम करेगी मैं आपको समझाता हूँ देखिए जब भी आप phone की screen को off करेंगे तो आपको phone की सबसे नीचे fingerprint का sensor दिखाई देगा इस पर आपको उंगली को touch करना है जो आपने set की थी तो इससे आपका phone unlock हो जाता है तो यह fingerprint lock set करने कवाद ऐसे काम करेगा अब मैं आपको यह fingerprint की setting को है न ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ आपके mobile phone में इसके लिए आपको mobile phone का setting page फिर से open करना है setting page में आपको सबसे उपर इस search icon सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको search bar में fingerprint आपको type करना है ठीक है fingerprint ठीक है इस तरीके से तो आपको fingerprint से मिलते जुलते काफी सारे options होंगे इसमें आपको fingerprint का यह अप्शन सेलेक्ट करना है जिसके नीचे setting security लिखा होगा इससे क्या होगा आपका phone आपको directly setting में लेकर आजागा और इसे highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंड़ने का आपके mobile phone में